Welcome back to MB Academy. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम C++ में एक और नई गेम की इम्प्लीमेंटेशन करने वाले हैं। इस गेम का नाम है casino number guessing game. इस गेम के अंदर हमने एक नंबर गेस करना होता है। इससे पहले हम गेम में कुछ पैसे रखवा लेते हैं और फिर हम थोड़े थोड़े करके इस गेम में वो पैसे लगाते हैं और हम हार भी सकते हैं और जीत भी सकते हैं। अगर हम हार जाएं तो वो पैसे हमारे लॉस हो जाएंगे, अगर हम जीत जाएं तो वो हमें रिटर्न में मिल जाएंगे। और अगर हम पैसे लगाते जाएं और जीतते जाएं तो हमें अपनी दी गई रकम से ज़्यादा भी पैसे मिल सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी कोडिंग को शुरू करते हैं। तो इस गेम की कोडिंग मैं डेव C++ में ही करूँगा, आप किसी भी IDE का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डेव C++ को ओपन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर डेव C++ open कर लिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक नया प्रोजेक्ट बनाऊँगा। तो नया प्रोजेक्ट बनाने के लिए मैं यहाँ पर कंट्रोल एन दबाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मेरा एक नया प्रोजेक्ट बन चुका है। अब मैं यहाँ पर अपनी कोडिंग स्टार्ट करूँगा। तो सबसे पहले मैं इस प्रोग्राम में इस्तेमाल होने वाली हेडर फाइल्स को लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने हेडर फाइल्स को लिख दिया है। इस प्रोग्राम में सबसे ऊपर जो पहली हेडर फाइल है ये है आईओस्ट्रीम। आईओस्ट्रीम की लाइब्रेरी से आप काफ़ी वाकिफ़ होंगे क्योंकि इसको हम तकरीबन हर प्रोग्राम में इस्तेमाल करते हैं। इसकी वजह यह है कि हमें तकरीबन हर प्रोग्राम में इनपुट और आउटपुट के फंक्शंस या ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो आईओस्ट्रीम हमें सी आउट और सी इन जैसे ऑब्जेक्ट्स देती है। इसके नीचे स्ट्रिंग की लाइब्रेरी है, यह हमें स्ट्रिंग मैनिपुलेशन के लिए यूज़ की जाती है। स्ट्रिंग के फंक्शंस को इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पर हम इसको इंक्लूड कराते हैं। तो जैसा कि गेट लाइन आप जानते हैं बहुत ही फेमस एक स्ट्रिंग का फंक्शन है, तो इस प्रोग्राम में हम उसको यूज़ करेंगे। तो ये लाइब्रेरी हमने इसके लिए इस्तेमाल की है। इसके बाद नीचे C S T D lib ये एक लाइब्रेरी है। तो इसका वैसे तो फॉर्म सी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है। इस लाइब्रेरी में हमें एक फंक्शन मिलता है जिसका नाम एस रैंड है, जिससे हम अपनी गेम के अंदर रैंडम गेस जनरेट कराएंगे। क्योंकि हमारा जो प्लेयर है उसको एक रैंडम नंबर गेस करना होगा, तो वो रैंडम नंबर हम इसके फंक्शन एस रैंड से ही जनरेट करवाएंगे। इसके नीचे हमारे पास एक सी टाइम नाम की लाइब्रेरी है। सी टाइम में एक फंक्शन होता है टाइम। तो जो टाइम फंक्शन है ये हमें रैंडम फंक्शन यानी रैंडम जो एस रैंड फंक्शन है उसमें रैंडम नंबर्स जनरेट करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है और हमें हर टाइम हर वक्त के बाद एक अलग रैंडम नंबर देता है, ना कि कोई चीज़ रिपीट करता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर नीचे सी टाइम लाइब्रेरी को इंक्लूड करा लिया है। अब आप यहाँ पर सी भी लगा सकते हैं, जिस तरह सी एस टी डी लिब, और आप S T D lib dot H भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर यहाँ पर सी एस टी डी लिब ही और सी टाइम लिखा है। अब इसके नीचे मैंने using name space S T D लिख दिया है। इसका इस्तेमाल हम हर प्रोग्राम में इसलिए करते हैं क्योंकि जो सी आउट और सी इन जैसे ऑब्जेक्ट्स हैं, इनको लिखने के लिए हमें स्टैंडर्ड का रेफरेंस लाजमी देना पड़ता है। तो अगर हम ये नहीं लिखेंगे तो हमें प्रोग्राम में मुश्किल पड़ सकती है, यानी हमें थोड़ा कोड लंबा लिखना पड़ सकता है। इसलिए हमने यहाँ पर using name space S T D लिख दिया है। अब हम अपने मेन फंक्शन की इम्प्लीमेंटेशन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने इंट मेन लिख दिया है। मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले मैं इस प्रोग्राम में इस्तेमाल होने वाले कुछ वेरिएबल्स लिख लेता हूँ। इनमें से जो सबसे पहला वेरिएबल है ये है स्ट्रिंग प्लेयर नेम। इसके अंदर सबसे पहले हम अपने प्लेयर का नाम स्टोर कराएंगे। इसके बाद अमाउंट, के हमारा प्लेयर कितनी अमाउंट रखवाता है इस गेम के अंदर, फिर वो अमाउंट प्लेयर थोड़ी थोड़ी करके यूज़ करेगा जब भी वो कोई नंबर गेस करने वाला होगा। इसके बाद नीचे है बैटिंग अमाउंट। बैटिंग अमाउंट में हमें फिर वो जो प्लेयर गेस करेगा वो कितनी अमाउंट पर गेस करेगा वो स्टोर करवाएंगे। इसके नीचे है गेस, इंट गेस। यहाँ पर हम जो गेस करने वाला नंबर है वो स्टोर कराएंगे। इसके बाद डाइस है, डाइस भी हमारा वो जो नंबर जनरेट होगा, रैंडम नंबर जनरेट होगा वो स्टोर कराएगा। इसके नीचे है चॉइस। तो चॉइस का वेरिएबल हमने इसलिए यहाँ पर बनाया है क्योंकि यूज़र अगर कुछ गेम में गेस करता है नंबर और फिर वो गेम रिटर्न करना चाहता है तो हम उसको रिटर्न करने के लिए चॉइस पूछेंगे कि आप यस करना चाहते हैं रिटर्न पर या नो करना चाहते हैं। तो हम अपने यूज़र की चॉइस को इस चॉइस के वेरिएबल के अंदर सेव करेंगे। इसके नीचे हम एस रैंड और टाइम के अंदर ज़ीरो लिख के हम एक रैंडम नंबर जनरेट कराना चाहते हैं, तो ये लाजमी है जो हमें एक रैंडम स्टेट पर इस नंबर को जनरेट करने में मदद करेगा। इसके बाद हम इस गेम का लेबल लिखते हैं। लेबल में हम एक फंक्शन बनाएंगे जिसका नाम है ड्रा लाइन। ड्रा लाइन क्या करेगा कि जिस तरह हम हर प्रोग्राम में लेबल्स पहले लिख देते हैं तो ये लेबल में ऊपर वाला जो अपर बॉर्डर है वो जनरेट कराने में मदद करेगा।
और फिर जो नीचे वाला ड्रा लाइन है ये हमें लोअर बॉर्डर जनरेट कराने में मदद करेगा। तो इनके दरमियान हमने अपनी गेम का नाम लिखा है जो कि है कैसीनो गेम, और इसके लेफ़्ट और राइट स्लैश एन और स्लैश टी लिखा है ताकि हमारा जो लेबल है गेम का वो अच्छी तरह दिखाई दे सके। इसके बाद क्या हम करेंगे कि हम यूज़र से उसका नाम इनपुट लेंगे। तो नाम इनपुट लेने के लिए हमने ऊपर जो वेरिएबल बनाया था प्लेयर नेम, उसको यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। उससे पहले हम यूज़र से पूछेंगे इंटर योर नेम, तो यूज़र अपना नाम इनपुट करेगा। तो यहाँ पर यूज़र स्पेस भी अपने नाम के साथ इनपुट कर सकता है। ये ऑप्शन रखने के लिए हमने यहाँ पर स्ट्रिंग जो ऊपर लाइब्रेरी इस्तेमाल की थी उसका फंक्शन गेट लाइन इस्तेमाल किया है। गेट लाइन और उसके अंदर दो पैरामीटर्स दिए हैं, एक सी इन का ऑब्जेक्ट दिया है और दूसरा प्ले प्लेयर नेम दिया है जिसमें हमारा प्लेयर का नेम सेव होगा। इसके बाद हम नीचे अपने यूज़र से deposit amount to play game, यानी कि वो कितनी अमाउंट गेम के अंदर रखवाना चाहता है तो वो इनपुट कराएंगे। तो इसके लिए नीचे हमने लिखा है enter deposit amount to play game, तो आगे डॉलर का साइन डाल दिया है और नीचे सी इन अमाउंट हम यूज़र से सी इन के ज़रिए इंटर कर लेंगे। इसके बाद हम एक डू वाइल लूप लगाएंगे। इस डू वाइल लूप के अंदर जो वाइल कंडीशन है इसमें हमने चॉइस इक्वल टू वाई रखा है और choice equal to small Y. तो इस डू वाइल लूप के अंदर हम यूज़र से ही पूछ लेंगे कि आप क्या दोबारा से गेस करना चाहते हैं नंबर। तो अगर यूज़र ने वाई इनपुट किया तो हम इस लूप को दोबारा से चलाएंगे और फिर हम उससे दोबारा वो नंबर जनरेट करवाएंगे, दोबारा वो जनरेट किया गया नंबर पूछेंगे। तो अगर वो नो करता है या कोई और ऑप्शन क्लिक करता है तो हम ये गेम आउट कर देंगे और रिटर्न कर देंगे, जिससे ये गेम एंड हो जाएगी। तो डू वाइल लूप के अंदर सबसे पहले मैंने सिस्टम सी एल एस को कॉल किया है, जिससे हमारी जो पिछली स्क्रीन है वो क्लियर हो जाएगी। इसके बाद नीचे रूल्स का एक फंक्शन है उसको कॉल किया है, जिससे हमारी गेम के जो रूल्स हैं वो लिखे हुए नज़र आएंगे बिल्कुल टॉप पर। तो ये रूल्स का फंक्शन तो हमने अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया, इसको हम बाद में इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसके बाद हमने सी आउट के अंदर लिखा है योर करंट बैलेंस इज़ और आगे अमाउंट लिख दी है। यह अमाउंट इस गेम के हिसाब से घटती या बढ़ती रहेगी। इसके बाद नीचे मैंने एक डू वाइल लूप लगाया है और यहाँ पर मैंने वाइल के अंदर एक कंडीशन रखी है जो कि है betting amount greater than amount. तो इस कंडीशन का क्या मतलब है? मिसाल के तौर पर यूज़र ने अपने अकाउंट में बीस डॉलर रखवाए हैं, तो बीस डॉलर रखवाए हैं तो अब वो कितनी अमाउंट तक बेट कर सकता है? बीस तक कर सकता है या बीस से कम तक कर सकता है। बीस से ज़्यादा वो नंबर गैस करने के लिए बेट नहीं कर सकता।
तो इस कंडीशन को फुलफिल करने के लिए यहाँ पर मैंने betting amount greater than amount रखी है कि अगर मिसाल के तौर पर यूज़र बैटिंग अमाउंट से ज़्यादा, मिसाल के तौर पर यूज़र ने यहाँ पर अमाउंट, यूज़र की अमाउंट ट्वेंटी है और उसने बैटिंग अमाउंट फोर्टी रख दी है, तो ये लूप दोबारा उसको इनपुट लेगा कि तुम अपनी करेक्ट अमाउंट इनपुट करो क्योंकि तुम जो बेट कर रहे हो वो ज़्यादा है जो कि तुम्हारे अकाउंट में पड़ा हुआ है। तो इसके लिए हमने यहाँ पर वाइल लूप लगाया है। तो इस डू वाइल लूप के अंदर सबसे पहले मैं सी आउट प्लेयर नेम लिखूँगा जिससे प्लेयर का नाम डिस्प्ले होगा और आगे मैंने उससे मनी इनपुट कराऊंगा, इंटर मनी टू बेट। तो इसके नीचे मैंने सी इन और बैटिंग अमाउंट इनपुट करा ली है। इसके नीचे मैंने एक इफ़ कंडीशन लगाई है जिसमें लिखा है betting amount greater than amount. अगर यूज़र बैटिंग अमाउंट ज़्यादा डाल देता है, जो उसके अकाउंट में है उससे ज़्यादा डाल देता है, तो ये कंडीशन क्या करेगी, ये नीचे एक मैसेज डिस्प्ले करेगी जो कि है जो मैंने यहाँ पर सी आउट के अंदर लिखा है और वो है your betting amount is more than your current amount और री इंटर डाटा, और फिर यूज़र इसमें डाटा दोबारा इनपुट करेगा। वो दोबारा अगर हमारी बैटिंग अमाउंट अमाउंट से ज़्यादा यूज़र इनपुट कर देता है, बीस डॉलर अकाउंट में पड़े हैं लेकिन वो चालीस डॉलर इनपुट कर देता है, तो पहले तो ये मैसेज डिस्प्ले होगा, उसके बाद यूज़र से दोबारा ये अमाउंट इनपुट की जाएगी, तो ये डू वाइल लूप ये वर्किंग करेगा। इसके बाद हम एक और डू वाइल लूप लगाते हैं। ये डू वाइल लूप क्या है? ये डू वाइल लूप है कि अगर यूज़र रॉन्ग गेस करता है, रॉन्ग किस हवाले से गेस करता है? रॉन्ग इस हवाले से गेस करता है कि हमारे जो गेसिंग की रेंज है, नंबर हमारे जनरेट होने हैं, रैंडम नंबर जनरेट होने हैं, वो वन से टेन के दरमियान जनरेट होने हैं, तो हमारे प्रोबेबिलिटी इनके दरमियान ही रहेगी। लेकिन यूज़र टेन से कम कोई नंबर इनपुट कर देता है या टेन से ज़्यादा नंबर इनपुट कर देता है, तो इस सूरत में भी हमें वो जो गेस किया गया नंबर है वो यूज़र से दोबारा इनपुट करना पड़ेगा। तो इसलिए हमने लिखा है कंडीशन के अंदर कि guess less than equal to zero या फिर गेस ग्रेटर देन टेन। हमारा नंबर वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, अप टू टेन तक टेन भी हो सकता है। ना ही वो माइनस वन हो सकता है, ना ही वो ज़ीरो हो सकता है और ना ही माइनस थ्री फोर कुछ भी माइनस की टर्म हो सकती है। तो अगर यूज़र माइनस की कोई टर्म इनपुट कर दे या ज़ीरो इनपुट कर दे या दस से बड़े नंबर ग्यारह इनपुट कर दे, बारह सौ जितने भी नंबर इनपुट कर दे, तो हम उससे दोबारा वो नंबर इनपुट लेंगे और इस गलती पर उससे कोई भी किसी भी किस्म की अमाउंट डिडक्ट नहीं की जाएगी।
तो इस डू वाइल लूप के अंदर हम यूज़र से नंबर इनपुट लेंगे तो हमने यहाँ पर सी आउट में लिखा है guess your number to bet between one to ten. तो यहाँ पर हमने क्लियर भी कर दिया है कि वन से लेके टेन टेन तक आप नंबर गेस करें। तो आगे हमने सी एन के ज़रिए गेस नंबर में हम स्टोर करा देंगे गेस किया गया नंबर। तो अगर हमारा यूज़र ज़ीरो से या ज़ीरो या ज़ीरो से कम नंबर इनपुट करता है या टेन से बड़ टेन से बड़ा नंबर इनपुट करता है तो हम एक मैसेज डिस्प्ले करेंगे जो कि है please check the number should be between one to ten re enter data. तो पहले हम उसे ये मैसेज डिस्प्ले करेंगे जिसे वो जिससे वो ये समझ जाएगा कि हमें मैंने ये रेंज गलत दे दी है। तो फिर वो दोबारा वो नंबर इनपुट करेगा और इससे उसकी कोई भी रकम नहीं कटेगी। तो यहाँ तक यूज़र ने बैटिंग अमाउंट भी इनपुट कर दी है और वो जो उसने नंबर गेस किया है वो भी इनपुट कर दिया है। तो अब यहाँ पर हम वो रैंडम नंबर जनरेट करवाएंगे। तो रैंडम नंबर हम डाइस नाम का जो वेरिएबल है उसके अंदर जनरेट करवाएंगे। तो यहाँ पर नीचे मैंने डाइस लिखा है इक्वल टू रेंज और इसकी रेंज मैंने टेन तक रखने के लिए आगे परसेंटेज का साइन लिखा है और टेन प्लस वन लिख दिया है, जिससे मेरा जो रैंडम नंबर है वो वन से लेके टेन तक जनरेट होगा। इनमें से कोई भी नंबर वन से लेकर टेन तक जनरेट होगा। तो यहाँ पर नीचे मैंने एक कंडीशन लिखी है जिससे मेरा यूज़र अगर वो करेक्ट गेस करता है तो क्या होगा। तो अगर यहाँ पे मैंने कंडीशन रखी है if dice equal equal to guess, guess में हमने क्या स्टोर कराया था, ये यूज़र ने रैंडम नंबर इनपुट गेस करने के लिए इनपुट किया है और डाइस में हमने रैंडम नंबर जनरेट कराया था। तो अगर ये दोनों मैच कर जाते हैं तो नीचे एक मैसेज डिस्प्ले होगा good luck you won rupees, और कितने रुपीज़ वो जीतेगा, बैटिंग अमाउंट, बैटिंग अमाउंट जीतेगा दोबारा। बैटिंग अमाउंट किस तरह जीतेगा कि जो उसने यूज़र ने बैटिंग अमाउंट ऊपर इनपुट की थी वो उसको दोबारा उसके करंट अमाउंट में ऐड करके दे दी जाएगी। तो नीचे इसके लिए हमने amount equal to amount plus betting amount multiply by ten कर दिया है। इसके बाद हम अपनी अगली कंडीशन की तरफ चलते हैं जो कि एल्स कंडीशन है, और इसमें हम कि अगर यूज़र वो नंबर गेस नहीं कर पाता, वो कोई और नंबर गेस कर पाता है, जिस तरह मेरे केस में हुआ था। मेरे तकरीबन मैंने बहुत मरतबा कोशिश की है लेकिन मैं वो नंबर गेस नहीं कर पाया। होप्स हो कि आप वो नंबर गेस कर पाएंगे। तो अगर वो नंबर यूज़र या प्लेयर नहीं गेस कर पाया तो लिखा हुआ आएगा bad luck this time you lost.
वो कितना लॉस्ट किया है उसने? उसने लॉस्ट कर दिया है बैटिंग अमाउंट जो उसने ऊपर बेट के लिए रखी थी। तो अब यहाँ पर हम मल्टीप्लाई बाय टेन नहीं करेंगे। जब यूज़र विन करेगा, जीतेगा तो उसे दस गुना ज़्यादा उसकी रकम से मिलेगा। लेकिन अगर वो हारेगा तो उसे दस गुना कम नहीं मिलेगा, बल्कि उतना ही कम मिलेगा जितना उसने लगाया है। तो इसके लिए नीचे हमने amount equal to amount minus betting amount लिख दिया है। तो इसके बाद अगर यूज़र हार जाता है या जीत जाता है, लेकिन फिर भी उसको हमने जो नंबर है वो डिस्प्ले करना है, तो उसके लिए नीचे हमने सी आउट लिखा है और इस सी आउट के अंदर लिखा है दी विनिंग नंबर वाज, आगे हमने जो डाइस का रैंडम नंबर जिसमें जनरेट हुआ है वो लिख दिया है। और इसके बाद हम प्लेयर का नेम यू हैव अमाउंट, जो यानी कि उसको हमने अपने बोर्ड पर करंट अमाउंट भी दिखानी है कि उसके पास कितनी अमाउंट रह चुकी है या उसके पास कितनी अमाउंट इंक्रीज़ हुई है, उसको ये सारा अंदाज़ा होता रहे। तो उसके लिए नीचे हमने सी आउट प्लेयर नेम और यू हैव अमाउंट आगे अमाउंट का वेरिएबल लिख दिया है। तो अगर हमारे प्लेयर के पास ज़ीरो अमाउंट हो जाती है तो हम फिर क्या करें? तो उसके लिए नीचे मैंने एक इफ़ कंडीशन लगाई है जिसमें लिखा है if amount equal equal to zero, तो नीचे हम डिस्प्ले करेंगे you have no money to play. तो इस वक्त हमारे प्लेयर के पास कोई भी रकम नहीं रही, यानी या तो वो हार चुका है या उसने ज़ीरो इनपुट किया है। तो हम फिर ये जो लूप है सारा ये ब्रेक कर देंगे। इसके बाद हम प्लेयर से दोबारा पूछेंगे कि क्या आप दोबारा खेलना चाहते हैं या नहीं। तो अगर उसके पास तो ज़ीरो अमाउंट रह चुकी है तो वो ये बताने के काबिल ही नहीं रहेगा कि वो दोबारा खेलना चाहता है। तो अगर उसके पास पैसे हैं, ज़ीरो से ज़्यादा पैसे हैं, तो हम उससे पूछेंगे do you want to play again. तो उसके लिए हमने नीचे सी आउट लिखा है और यस या नो वाई स्लैश एन उसकी गाइडेंस के लिए लिख दिया है। तो नीचे हम सी इन चॉइस के अंदर हम उसकी चॉइस ले लेंगे और हमारा जो वाइल लूप है इस चॉइस के ज़रिए दोबारा से उस पूरी गेम को प्ले करेगा। तो इस वाइल लूप से बाहर हम अपने प्लेयर का शुक्रिया अदा करेंगे कि उसने ये गेम खेली है और उसका अमाउंट या बैलेंस डिस्प्ले कराएंगे। तो नीचे हमने से सी आउट लिखा है जिसमें हमने स्लैश एन लिखा है और उससे नीचे हमने एक बॉर्डर ड्रा किया है जो कि हमने इक्वल टू के साइज से ड्रा किया है और उससे नीचे हमने सी आउट में thanks for playing game your balance is इतने डॉलर। तो यहाँ तक हमने अपनी इस गेम की इम्प्लीमेंटेशन कर ली है। अब हम इस गेम में जो फंक्शंस हैं उनको इम्प्लीमेंट कर लेते हैं।
तो जो सबसे पहला फंक्शन मैं इम्प्लीमेंट करूँगा वो ड्रा लाइन का फंक्शन है। तो उसके लिए मैंने ऊपर वर्ड ड्रा लाइन कर दी है और इसमें मैंने जो पैरामीटर्स दिए थे वो एक इंट एन और एक करेक्टर सिंबल है कि हम किस करेक्टर की वो लाइन या बॉर्डर ड्रा करना चाहते हैं। तो इसके अंदर मैंने एक फॉर लूप लगाया है जो उतनी लेंथ तक चलेगा जो उसने यूज़र ने पुट की होगी, यानी कि 60 करेक्टर्स या 70 करेक्टर्स की वो लाइन ड्रा करना चाहता है, वो उस पर डिपेंड करता है। तो हमने फॉर लूप इतना चला दिया है और नीचे हम सी आउट सिंबल से वो प्रिंट कर देंगे और उसके बाद हमने नीचे सी आउट स्लैश एन लिख दिया है ताकि हम अगला ऑपरेशन अगली लाइन पर कर सकें। तो इसके बाद हम वाइड रूल्स का फंक्शन इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसके अंदर सिर्फ हमने सिंपली रूल्स ही लिखे हैं जो कि सिंपली सी आउट स्टेटमेंट से ही लिखे हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।